आज हमारे चैनल धर्म ध्वजा के द्वारा आपको लाल धागा आटी मोली भी कहते हैं, रक्षा सूत्र भी कहते हैं और इसको हम कलावा भी कहते हैं, जिसे हम अपने हाथों पर बनते हैं। कहीं भी पूजा स्थल पर जाते हैं तो पंडित द्वारा हमारे हाथों में वंदि जाती है। मैं आचार्य विनोद श्रीमाली जी आज आपके लिए लाल धागे के उपाय लेकर आया हूँ। आपको हमारे द्वारा दी जा रही जानकारी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। लाल धागे के एक उपाय से पूरी हो जाएगी मनोकामना। हिंदू धर्म में लाल धागे को हाथ में बांधने वाले कलावे के रूप में देखा जाता है। मान्यता है कि हाथ में बंधा हुआ कलावा रक्षा मौली हमेशा रक्षा करता है और बुरे संकटों से बचाता है, लेकिन इसके अलावा आर्थिक समस्याओं से लेकर धन हानि, मान सम्मान और प्रतिष्ठा बनाए रखने में लाल धागे का उपाय विशेष रूप से कारगर है। आइए जानते हैं इसके कुछ शास्त्रीय उपाय जिसकी मदद से आर्थिक समस्याओं के छुटकारा पाकर धन प्राप्ति दिलाता है। लाल धागे का ये उपाय इतना असरदार है कि शनिदेव के शाढेसाती से भी बचाता है। शनिवार के दिन अपनी शरीर की लंबाई जितना मौली ले लें। इसके बाद उस धागे में एक आम का पत्ता लपेट लें। अब आपको करना ये है कि हाथ में इस पत्ते को लेकर जो भी मनोकामना हो उसे हाथ में लेकर बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें। यदि आप शनि की साढ़े साती से परेशान हैं तो पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाने के बाद सरसों के तेल का दीपक जलाएं। इसके बाद पेड़ के तने को हाथ से छूकर उसे प्रणाम करते हुए इसकी सात बार परिक्रमा भी अवश्य करें। ऐसा लगातार करने से साढ़े साती से संबंधित जीवन की हर तरह की परेशानी खत्म करता है।